सो हे गाईज वस्ताव पैन वोल सकेन वलकाम बैक टोर वाड़ी चैन रासुन फ्रग्राफी गाईज आज केश नूबर कंदर मैं आप लोग लाइटरूम का पोट्रेट गिरिन प्रिसेट आप लोग का प्रवाइट कराणे वला हूं जिसका आप लोग न इस्तमाल करके एक कि अपले के अंदर फोटो को एरेट कर सकतो सबकुछ आप लोग को इस वाला वीडियो के अंदर एक एक हैस्टेप के मदर खिटे करके बताया हूं तो प्लीज आप लोग इस वाला वीडियो को लास्ट से वाच कर लिजिएगा और वीडियो का एक पार्ट पसंद आजाए आप लोग को अपने font के अंदर lightroom application को यहाँ पर इस तरह से open कर लेना पड़ेगा तो open करते हैं आप लोग साने इस तरह का यहाँ पर option खुल के आएगा अभी आप लोग देखी सकते हो तो यहाँ पर आप लोग camera के just bugle में add photo का एक टूल देखने को मिलेगा तो इस वले add photo के icon पर एक बर tap करना है इस तरह से और आप लोग को lightroom picture दूँगा उस वले picture को यहाँ पर add करना है और अपने फोटो को भी आप लोग को यहाँ पर add कर लिना होगा तो well मैंने यहाँ पर क्या क्या है simply इस वले picture को यहाँ अप एड कर लिया हूं तो इसे बर 3. के icon पर tap करके copy setting के option पर एक वर क्लिक करना है इस तरह से और crop को छोड़के बाद की सभी tool को यहाँ पर आप लोग को mark कर देना है इस तरह से और यहाँ पर इसको right click करके अपने photo को पर एक वर click करना है और again आप लोग को 3. वाले icon पर tap करके डारेक्ट यहाँ पर क्या करना है इसको paste रिंग करना है तो paste रिंग करना है तो paste रिंग करना है यह आपका photo मतलब एक क्लिक के अंदर यहाँ पर editing हो जाएगा आप लोग before and after देखी सकते हो अगर आप लोग चाहो तो हलका सा अपने इसासवी customize यहाँ पर कर सकते हो इसके लिए आप लोग को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा edit के option पर tap करके यहाँ से color वेगर को आप लोग change करना चाहते हो तो mix tool के icon पर tap करके यहाँ पर इसको change भी कर सकते हो अगर आपका मतलब face खराब हो जाता है तो आप लोग मतलब इस वहले color को select करके यानि की orange color को select करके इसके saturation को minus score कर दीजेगा और luminous को plus score कर दीजेगा तो आपका face यहाँ पर साही हो जाएगा बाकि अगर आप लोग चाहो तो अपने इसासवी यहाँ पर customize वेगर कर सकते हो इस तरह से आप लोग यहाँ पर देखी सकते हो तो अभी मैं यहाँ पर क्या करता हूँ Simples को done करता हूँ इस तरह से और back के option पर एक वार क्लिक करता हूँ और फिर से मतलब add photo वाला icon पर tap करके कुछ और मतलब photo पर यह वाला preset को apply करके देखता हूँ So guys मैंने यहाँ पर क्या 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 thumbnail के जितना ही मतलब photo को दिख लाया था सभी को यहाँ पर एक करके add कर लिया हूँ आप लोग देखी सकते हो और अगर आप लोग को मतलब इस तरह का without editing वाला photo चाहिए तो उसका वे link आप लोग को video के discussion box के अंदर मिल जाएगा आप वहाँ से जिली इसको download कर सकते हैं तो अभी आप लोग को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा जो आप लोग first photo पर अपने preset को apply किये थे उस वाले photo को यहाँ पर आप लोग select कर लिजेगा इस तरह से और again आप लोग three dot वाला icon पर tap करके copy setting के option पर tap करके crop को छोड़के बांकि सभी tool को यहाँ पर mark कर लिजेगा इस तरह से और यहाँ पर इसको right click करके आप लोग जिस photo preset को apply करना चाहते हो उस वाले photo पर एक वार click करना पड़ेगा और again आप लोगा three dot वाला icon पर tap करके direct यहाँ पर इसको paste setting कर देना होगा तो आप लोग यहाँ पर देखी सकते हो कितना बहतेन तरीके से हमारा photo यहाँ पर एक click अंदर editing हो रहा है before and after अगर face यहाँ पर rate हो जाए तो आप लोग को यहाँ बदला दिया हो कैसे करना है simply edit के option पर tap करके color वाला option पर tap करके orange color को यहाँ पर minus score कर देना है इस तरह से तो face यहाँ पर साई हो जाएगा तो अभी मैं यहाँ पर क्या करता हूँ यह वाला photo method को apply करके देखता हूँ तो यहाँ पर इसको three dot के option पर क्लिक करके डारेक्ट यहाँ पर place setting करता हूँ आप लोग देखी सकते हो बांके अगर आप लोग चाहता हो कि अपने photo को और हम लोग बैतरीन बनाए तो इसके लिए आप लोग को यहाँ पर क्या करना अपड़ेगा share के icon पर tap करके यहाँ पर share वाला option पर क्लिक करके आप लोग इस वाले photo को photo room application के अंदर open कर लिजेगा इस वाले app के अंदर आप लोग लोग यहाँ पर दिखलाता हूँ तो photo room application के जैसा ही photo को आप लोग share करोगे तो आपका मतलब photo यहाँ पर scan पहले होगा आइकोन पर tap करना है इस तरह से और सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर क्या करना है अपने बैक्ग्राउंड के उपर एक वडर क्लिक करना है इस तरह से और इसको नीचे करके blur वाले option पो sdail करके यहाँ पर second वाले blur को आपोग select कर लिजेगा और इसके amount को आप वोग अपने साब से customize कर लिजेगा जितना आप वोको blur रखना होगा और यहाँ पर क्या कीज़ेगा उपर में adjust को option पर टेप करके यहाँ पर आपका फोटो मतलब और यहाँ पर बैस्टरीन एडिट हो जाएगा आप लोग देखी सकते हो और हलका सा आप लोग मतलब सेर्चुरुसन को भी बढ़ा दीजेगा बांकि फोटो को यहाँ पर सेर करने के लिए सेर वाला आइकोन पर टेप करके सेव टू गैलरी के आपशन पर टेप करके फोटो को आप लोग गैलरी के अंदर सेव कर सकते हो